और अब बात samudrik shastra की। samudrik shastra में आज हम बात करेंगे आकाश में उपस्थित तारों के समान चिन्ह के बारे में। हथेली में इस चिन्ह का होना अत्यंत शुभ माना जाता है। हाथ में जिस किसी रेखा के अंतिम सिरे पर यह चिन्ह होता है, उस रेखा का प्रभाव कई गुना बढ़ जाता है और जिस पर्वत पर होता है उस पर्वत की शक्ति दोगुनी हो जाती है। उस पर्वत से मिलने वाले फल में बड़ा ही उत्तम फल प्राप्त होता है। बुध पर्वत पर तारे के समान चिन्ह होने से व्यक्ति कुशाग्र व तीक्ष्ण बुद्धि का होता है, साथ ही वो अच्छा समाज सेवी भी होता है। अगर ये तारा बृहस्पति पर्वत पर हो तो व्यक्ति शक्तिशाली, प्रतिष्ठित होने के साथ धनवान होता है, समाज में मान सम्मान में इजाफा होता है। यदि ये मंगल पर्वत पर है तो ये बहुत अच्छा है, आपकी एनर्जी लेवल बढ़ाता है और मंगल पर्वत पर तारा होने से आपका भाग्य हमेशा आपका साथ देगा। आपके सामने एक के बाद एक तरक्की के सुनहरे अवसर आते रहेंगे और अगर ऐसा तारा शनि के पर्वत पर है तो निश्चित रूप से यह आपको तंत्र मंत्र में निष्णात बना सकता है। ऐसा व्यक्ति शूरवीर, धैर्यवान और बहुत ही साहसी होता है।